हलो नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से सुवागत आपका माइंड एक्जाम के यूटूब चैनल पर जी हाँ दोस्तों SSB ट्रेड्समें बढ़ती 2020 कॉंस्टिबल ड्राइवर के दोस्तों फीजिकल के एड्मिट कार्ड जारी कर दिये गए हैं चार अपरेल 2022 से दोस्तों फीजिकल आपके है ड्राइवर ट्रेड के सुरू होने वाले हैं परन्त दोस्तों जो बाकी ट्रेड आपकी बचती है जिसमें वेटिनरी है कुक है सपाई वाला है इसके लाव दोस्तों और भी ट्रेड है उनके फीजिकल कब तक सुरू होंगे इसक को इंतजार है कि कितना समय और लगने वाला है उनके फीजिकल के लिए कब तक उनके एड्मिट कार्ड जारी किये जाएंगे और दोस्तो फीजिकल के समय कौन-कौन से डोकुमेंट की जुर्थ पढ़ने वाली है कि अभी से फीजिकल की त्यारी सुरु कर देनी चीए तो दोस्तो हम आपके लिए लेटेस्ट और दोस्तो कनफरम अपडेट ले के आचुके हैं जी हाँ दोस्तो जो बाकी ट्रेड हैं उनके एड्मिट कार्ड फीजिकल के कब तक जारी किये जाएंगे कब तक उनके दोस्तो यह फीजिकल सुरू होने वाले हैं और दोस्तो आज से आपको फीजिकल की त्यारी सुरू कर देनी चाहिए नहीं कर देनी चाहिए इसके अला दोस्तो जब आपका फीजिकल होगा उस समय आपको कौन-कौन से डोकुमेंट की जुर्द पढ़ने वाली है और दोस्तो अगर आपके पास अपनी registration ID या password नहीं है क्योंकि दोस्तों जब आप admit card निकालेंगे तो आपके पास है registration ID और password होना चाहिए तो अगर वो नहीं है तो कैसे उसको आप forget कर सकते हैं इसके अला दोस्तो complete जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं काफी important वीडियो आपके लिए रहने वाला है तो ये वीडियो को आप अंतक जुरूर देखेगा साथ ही वीडियो को like कर दे और अभी तक आपने मारे चैनल subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe करके bell icon भी जुरूर प्रेस कर लिजे ताकि दोस्तो आगे की जानकारी भी आप तक सबसे पहले पहुंच सकें वही दोस्तो comment करके जुरूर बताएगा कि आपने कौन सी trade से phone दोस्तो apply कर रखा है सबसे बेल दोस्तो बात कर लेते हैं आपका जो भी यहां password इसके अलाव दोस्तो जो आपकी registration ID है अगर आपके पास नहीं है तो दोस्तो आपको tension करने की बिलकुल भी जुरूरत नहीं है जी हाँ दोस्तो आपके सभी के admit card है वो जारी किये जाएंगे मैं आपको example for दोस्तो जो भी driver के admit card जारी किये गए है मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि अगर आपके पास यहां registration ID और password नहीं है तो दोस्तो यहां से आप forget भी कर सकते हैं जी हाँ दोस्तो जीसे कि आप देख सकते हैं registration ID साथ ही password मांगा गया है और दोस्तो यह नीचे जो capsa है वो आपको यहां डाला है प्रांतो दोस्तो अब यहां थी password भूल चुके है registration ID बहुत सारे बिहार्टी के पास है तो दोस्तो टेंसन करने की बिल्कुल भी जुरूत नहीं है यहां दोस्तो आपकी पास forget registration ID का यहां option है जैसे दोस्तो इस पर आप किलिक करेंगे जैसे आप किलिक करेंगे तो आपके सामने यह option आने वाले है जी हाँ दोस्तो यह option आने वाले है और यहां दोस्तो सबसे पहले आपको दिखाए देरा है select post applied जिस भी post आपने apply किया है जैसे कि यहां आपकी सारी post driver है आपकी veterinary है आया है आपके water care है plumber है penter है टेलर सभी दोस्तो जो post जहां से आपके phone apply किये गए तो वो सारी इसमें post है और इसके जो भी आपने जिस समय phone apply कि यहां था वो आपको number यहां डालने है अपनी डेटोबर डालनी है और दोस्तों यह capture आपको डालना है जैसे दोस्तों आप submit करेंगे तो दोस्तों नीचे तोर पर आपके यहां नीचे है वह यहां green color में आपके जो registration ID है और password आपको देख जाएंगे उसका screenshot लेके रख लिज है था कि आपकी अप्रेल मंत में physical सुरू हो जाएंगे कुछ अभियारत उन्हें serious नहीं लियाता है और दोस्तों जिनका चार तारी को physical है वो दोस्तों संकट में है कि मैं कैसे running कर बांगा तो दोस्तों यह गलती आपको नहीं करनी है जी हां दोस्तों आपकी जो physical है आपको की त्यारी में जुड़ जाना चाहिए जी हां दोस्तों आज से आपको जीत और मेनत करनी है क्यों दोस्तों जब physical ही qualify नहीं होंगे तो आगे प्रोसेस में ही आप सामिल नहीं होंगे तो physical आपकी first priority होने चाहिए कि आपको qualify करना ही है अब दोस्तों physical में आपकी क्या क्या ची फिजिकल होगा इसके साथ दोस्तों उसके बाद exam होगा और दोस्तों उसके बाद आपका trade test होगा जी हां दोस्तों कुछ अभिहारती बोल देते कि सर क्या physical के साथ ही trade test होगा तो बिलकुल भी नहीं होगा आपका जो exam qualify कंडेट करेगा उसका दोस्तों trade test होने वाला है उसी स वो काफी tough होने वाला है क्योंकि दोस्तों गर्मिया आपकी बहुत ज्यादा पढ़ने लगी है और दोस्तों अगर आप मेल है तो 4800 मिंटर की आपकी रणिंग करवाए जाएगी 4.8 किलोमेटर की आपकी रणिंग करवाए जाएगी जिसके लिए आपको 24 मिंट का समय दिया वही दोस्तों अगर हाइट की बात करें तो यह आपकी 170 cm होने चाहिए दोस्तों अगर बात करें तो आपकी कई पोश्ट में आपको हाइट में रिलेक्शेशन दिया गया है अगर दोस्तों आप driver के अलावा अगरे पोश्ट न अप्लाए किया है तो 179 cm आपकी मेल की 78 cm गया है तो जब भी आपका फीजिकल होगा उसमें आपकी 10th की मारक सीट और दोस्तों सेंटरल लेवल का वो आपको लेके जाना है थबी दोस्तों यह आपको आपकी जो हाइट है इसके अलाव दोस्तों आपका जो यहाँ चेस्ट है उसमें आपको छूट मिलेगी अधरवाइस नहीं मिलेगी ध्यान रखेगा एस्टी में मिलने वाली है बाकी में नहीं मिलेगी तो आपको यह लेके ही जाना है अपना जो सेंटर लेवल का का सटे बिकर इसके अलाव दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि फीजिकल आ तक आपके फीजिकल ड्राइवर पोश्ट के ही होंगे और उसके बाद दोस्तों आपके फीजिकल होने वाले हैं यह कंफम इन्पोमेशन मैं दे रहा हूं क्योंकि पहले में आपको बतायाता है कि फीजिकल अप्रेयल के फर्स्ट वीक से सुरू होने वाले है कुछ अभिया आज से सुरू होगा या दोस्तों जोन के फर्स्ट वीक में आपकी सभी जो ट्रेड है उनका फीजिकल दोस्तों सुरू हो जाएगा जिया दोस्तों इस बात को आज से आपको गाट बनके लग लेना है कि आपको जी तोड है वो फीजिकल की तैयारी आज से ही सुरू करनी है क्योंकि अगर physical की त्यारी आप नहीं करेंगे तो इस गर्मी में आप 4800 मिटर या 2400 मिटर की रणिंग बिल्कुल भी नहीं कर पाएंगे और आपको यहां मैं बता दूँ कि जो trade certificate है उसकी बिल्कुल भी tension नहीं करनी है एक्जाम के बाद आपका है trade certificate बनवा लेना है और दोस्तो जो trade certificate जब आपके form बरे गे थे उससे दो साल पहले का होना चाहिए इस बात का भी आपको ख्याल रखना है और फिजिकल ज्यादा tough नहीं होगा अगर आप तियारी करेंगे और बाकी exam के लिए हम आपके लिए online बेच भी लेके आएंगे तो उसकी भी आपको टेंसर नहीं करनी है सिरफ फिजिकल पर भी आपको focus करना है और फिजिकल आपकी first priority होने ची कि आप फिजिकल सबसे पहले qualify करें उसके बाद exam की त्यारे में जुड़ जाए और उसके बाद दोस्तों आपका ट्रे टेस्ट होगा और उसके बाद आपका medical और इस साथ ही दोस्तों आपका document verification और आपकी final mid list है वो आपके जो exam के नमबर होंगे उसके आदार पर ब मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए जहित जेवर